Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। हम धीरे धीरे अपने चैप्टर्स के रिवीजन कर रहे हैं ताकि ये रिवीजन जो है हमारे एग्जाम्स या टेस्ट के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहे। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज जो हम रिवीजन के लिए आपका ये वीडियो लेकर आए हैं, ये वीडियो है class 11th के लिए। class 11th की हिंदी Elective बुक है हमारी अंतरा भाग एक का पांचवा अध्याय jyotiba phule. ये चैप्टर को हम पूरी तरीके से आपको पहले भी समझा चुके हैं, तो आज हम इसका फटाफट रिवीजन करेंगे। क्या है इस चैप्टर के अंदर ये समझेंगे, इसके सार को समझेंगे इस पूरे चैप्टर के, और इसके बाद कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे जो इस चैप्टर से ही रिलेटेड हैं हमारे। चलिए, तो यहाँ पर क्या दिया है, शुरू करते हैं इस पार्ट को। सुधा अरोड़ा द्वारा रचित यह निबंध jyotiba phule के बारे में है। तो ये जो पाठ हम पढ़ रहे हैं ये किसमें लिखा गया है? ये हिंदी गद्य साहित्य की विधा निबंध में लिखा गया है। इसकी रचयिता कौन है? सुधा अरोड़ा जी। इस पाठ में ज्योतिबा और उनकी पत्नी सावित्रीबाई द्वारा आ की किए गए शिक्षा और सुधार संबंधी कार्यों का वर्णन है। उन्होंने समाज और धर्म में व्याप्त पारंपरिक और अनीतिपूर्ण रूढ़ियों का विरोध किया, महिलाओं के शिक्षा और अधिकारों की लड़ाई लड़ी, जिसके कारण उन्हें परिवार और समाज के विरोध का सामना करना पड़ा। आप सभी को पता है कि jyotiba phule फुले जो हैं वो एक बहुत बड़े समाज सुधारक रहे। समाज में जो नीति, जो बहुत कुरीतियाँ चली, गलत चीज़ें हुई, उनको उन्होंने हटाने की कोशिश करी। तो वो एक बहुत बड़े समाज सुधारक के नाम के से जाने जाते हैं। लेकिन उनकी पत्नी ने भी उन्हें उतना ही साथ दिया, यानी कि सावित्रीबाई फुले जो हैं उन्होंने भी उनको बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया। और इन सब चीज़ों में उन्होंने चाहे स्त्रियों की शिक्षा हो, उनके अधिकारों की लड़ाई हो, जो भी गलत हो रहा है समाज में उसको लेकर आवाज़ उठाना हो, इन सभी में के लिए इन दोनों ही पति पत्नी ने बहुत ज़्यादा अथक प्रयास किए। इसके लिए इन्हें समाज में और परिवार, इन दोनों से ही उन्हें बहुत ही ज़्यादा जो है आ, कहते हैं कि बहुत कष्ट सहने पड़े। घर से निकाल दिया गया, समाज ने उन्हें धुतकार दिया, समाज के लोग उन्हें सम्मान नहीं देते थे उस समय। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बहुत ज़्यादा फेस करी, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपने इस समाज सुधार के कार्य को बिल्कुल भी कहीं नहीं छोड़ा। तो कहा, भारत के सामाजिक विकास और व्यवस्था में बदलाव लाने वाले पांच सुधारकों की सूची में महात्मा jyotiba phule का नाम नहीं है। तो उन्होंने बोला कि भारत की जो सामाजिक विकास और व्यवस्था है उसमें जो पांच सबसे सर्वोत्तम जो समाज सुधारक रहे हैं उसमें ज्योतिबा का नाम नहीं है। जो सर्वोत्तम पांच में है समाज सुधारक, ये नाम है उनका, लेकिन सर्वोत्तम पांच में उनका नाम नहीं है। इसका कारण यह है कि उन्होंने ब्राह्मण होते हुए भी ब्राह्मणवाद और पूंजीपति समाज का डटकर विरोध किया। अब क्यों नहीं है, कारण क्या था? वो एक ब्राह्मण थे, ठीक है, ब्राह्मण जाति के बारे में आप सभी जानते होंगे, ब्राह्मण थे, लेकिन उन्होंने इस ब्राह्मण समाज द्वारा जो नीतियां बनाई गई उन्होंने हमेशा उसका विरोध किया।
इस वजह से ब्राह्मणों ने इनको बहुत ही ज़्यादा अपने समाज से तक निकाल निकाल दिया था, ये इनके परिवार ने उनको निकाल दिया था। साथ ही जो पूंजीपति लोग थे, यानी कि जिनके पास बहुत अधिक पैसा है, जो उद्योगपति लोग हैं, उनका भी जो है इन्होंने बहुत विरोध किया। क्यों? क्योंकि वो नीचे तब नीचे तबके के लोग जैसे किसान हैं, मजदूर हैं, उनके साथ बहुत ही अत्याचारपूर्ण व्यवहार करते थे। तो यहाँ पर एक समाज का उच्च तबका और दूसरा समाज का ताकतवर तबका, यानी कि ब्राह्मण तबका और पूंजीपति तबका, इन दोनों का ही विरोध करने के कारण उनका नाम समाज के सर्वोच्च समाज सुधारकों में नहीं आ पाया। क्यों? क्योंकि उसकी सूची तैयार करना तो इन्हीं लोगों के हाथ में था, यही लोग करते थे। जब इन्हीं लोगों को उन्होंने बाइकआउट किया, इन्हीं लोगों की नीतियों को जो है ज्योतिबा ने सुधारने की कोशिश करी, तो इन लोगों ने इनका नाम, ज्योतिबा का नाम सर्वोच्च सुधार समाज सुधारकों में नहीं रखा। वर्ण, जाति और वर्ग व्यवस्था में निहित शोषण प्रक्रिया को एक दूसरे का पूरक बताया। महात्मा jyotiba phule के विचार गुलामगिरी, शेतकऱ्यांचा आश्रम यानी कि सार्वजनिक सत्य धर्म आदि पुस्तकों में मिलते हैं। उनकी सोच समय से आगे की थी, वे अपने समय से आगे की सोच रखते थे। अब उन्होंने बोला, क्या बोला? वर्ण, जाति और वर्ग व्यवस्था। वर्ण आपकी जो आपकी जाति है, जो रंग है और जो वर्ग डिसाइड किया जाता है समाज में, ये दोनों, ये सभी चीजें क्या बताई समाज में, क्या जिस तरीके से डिसाइड की गई थी, ये दोनों अगर आप आ, क्या कहते हैं इस जाति के हैं तो आप उसी वर्ग से रिलेटेड, जैसे आप निम्न जाति के हैं, आप जुलाहा हैं, निम्न जाति के हैं तो आप उसी वर्ग से काम करेंगे। आप अगर कचरा उठाते हैं तो आपकी पूरी पीढ़ियां उसी तरीके से काम करेंगी। समाज की ये व्यवस्था थी पहले। तो इस चीज का जो है jyotiba phule ने विरोध किया कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, भाई जिसकी जैसी क्षमता है उसे उस हिसाब से कार्य करना चाहिए। तो जब इन्होंने इस चीज का बहुत ज्यादा विरोध किया तो इन सब पे इनके जो भी विचार रहे, जो भी चीजें रही, तो उनकी जो रही, जो पुस्तकें रही हैं, गुलामगिरी, शेतकऱ्यांचा आश्रम, सार्वजनिक सत्य धर्म आदि पुस्तकों में इनके ये सभी विचार हमें देखने को मिलते हैं। आप चाहें तो इनको पढ़ भी सकते हैं। आधुनिक शिक्षा के लिए वे कहते थे, यदि विशेष वर्गों को शिक्षा का अधिकार नहीं है, ऐसी शिक्षा का क्या लाभ? उनसे ही कर के रूप में पैसा इकट्ठा करके ऊंची जाति के बच्चों की शिक्षा पर खर्च करना कहाँ तक उचित है। तब उन्होंने ये बोला, क्या हुआ कि पहले जो व्यवस्था थी उसमें जो नीचे तबके के लोग थे या निम्न जाति के लोग थे उनको शिक्षा का अधिकार नहीं था।
उच्च जाति के जो लोग थे, जो ताकतवर समाज में थे, उनको पढ़ाई का अधिकार था। तो ज्योतिबा कहने का, ज्योतिबा जी का कहने का ये मतलब था कि यही निम्न लोग जो किसान हैं, मजदूर हैं, जुलाहे हैं, ये सब जो हैं निम्न जाति के जो जितने लोग होते हैं, यही आपको कर दे रहे हैं, उन्हीं के कर के पैसों से आप अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं और जो आपको पैसे दे रहे हैं उन्हीं के बच्चे अनपढ़ हैं, तो ये शिक्षा कहाँ तक कारगर है। इसलिए उन्होंने इस चीज का, उन्होंने बोला कि जो निम्न तबके के लोग हैं उनको भी पढ़ाई का उतना ही अधिकार है जितना उच्च तबके के लोगों को पढ़ने का अधिकार है, क्योंकि विकास पर सभी का अधिकार है। भाई पढ़ाई लिखाई होगी तो विकास होगा ना, परिवार का होगा, समाज का होगा, सभी का धीरे धीरे विकास होगा, उनका मानना ये था। तो पहले क्या था कि ये जो उच्च तबके के लोग थे ये निम्न लोगों के विकास नहीं चाहते थे, वो नहीं चाहते थे कि वो हमारे स्तर तक आए, इसलिए उनको पढ़ाई का अधिकार नहीं दिया गया था। वो सिर्फ उच्च तबके ब्राह्मणवाद, जो ब्राह्मण होते थे, जो राजपूत होते थे, उन लोगों को पढ़ने का अधिकार होता था, बाकी निम्न तबके के लोगों को नहीं होता था। तो ये चीज़ उन्होंने गलत मानी कि आप एक तो निम्न तबके से कर ले रहे हैं और उसी कर से आप अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं और जो आपको कर दे रहे हैं वो उनको आप अधिकार ही नहीं दे रहे हैं पढ़ने का। तो ये उनके विरोध का एक बहुत बड़ा कारण था। jyotiba phule के अनुसार जिस परिवार में पिता बौद्ध, माता ईसाई, बेटी मुसलमान और बेटा सत्यधर्मी हो, वह परिवार आदर्श परिवार कहलाता है। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने बताया अलग-अलग जाति के लोग, यानी कि बौद्ध संयमी धीरज वाला, माता ईसाई यानी कि सभी की अच्छे से, ईसाई सबको अच्छे से प्यार देने वाली, बराबर सारी चीजें देने वाली, बेटी मुसलमान यानी कि सब संयमी, पर्दे में रहने वाली, सर सभ्यता, सॉरी पर्दे में रहने वाली नहीं, मतलब संयमी होनी चाहिए, आपको संस्कारों में बंधी होनी चाहिए। और बेटा सत्यधर्मी यानी कि बेटा हमेशा सत्य की राह पर चलने वाला हो। अगर एक परिवार ऐसा होता है तो आप ये मान लीजिए कि ये परिवार आदर्श परिवार है। तो यहां पर उन्होंने देखिए सभी संस्कारों को आपस में मिला दिया, सभी धर्मों को आपस में मिला दिया। तो यहाँ पर इनको ये चीज हमें देखने को मिलती है कि कैसे उन्होंने सर्वधर्म जो सर्वदाय होता है उस पर उन्होंने जोर दिया है। महात्मा jyotiba phule ने स्त्री शिक्षा पर बल देते हुए लिखा है कि स्त्री शिक्षा के दरवाजे पुरुषों ने इसलिए बंद कर रखे हैं ताकि वह पुरुषों के समान स्वतंत्रता ना ले सके। jyotiba phule ने स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करने वाली नई विवाह विधि की रचना की। उन्होंने अपनी इस नई विधि से ब्राह्मण का स्थान ही हटा दिया। उन्होंने पुरुष प्रधान संस्कृति समर्थक और स्त्री की गुलामगिरी सिद्ध करने वाले सारे मंत्र हटा दिए। तो अब जो है ना दूसरा, स्त्री शिक्षा पे उन्होंने सबसे ज्यादा बल दिया। किसने? jyotiba phule ने।
बहुत बल दिया। उन्होंने कहा कि पुरुषों ने, पहले स्त्रियों को पढ़ने का, स्कूल जाने का अधिकार नहीं था, तो क्या इस पुरुषों ने स्त्रियों को इसलिए स्कूल जाने या उनकी शिक्षा के द्वार बंद कर रखे, वो नहीं चाहते कि पुरुषों जितनी स्वतंत्रता उनको प्राप्त हो, इसलिए पुरुषों ने स्त्रियों को शिक्षा प्रदान करना बंद कर दिया। तो अब उन्होंने क्या किया, स्त्रियों को समानता का अधिकार दिलाने के लिए उन्होंने एक नई विवाह नीति, नई विवाह विधि जो है निकाली। तो आप विवाह विधि में क्या होता है, उसमें जितने भी मंत्रोच्चारण होते हैं, जितनी भी शपथ ली जाती है, जितने भी फेरों के वच-, समय वचन लिए जाते हैं, वो सारे वचन क्या थे, स्त्री को कहीं ना कहीं बंदी बना रहे थे। तो उन्होंने उस नई विवाह निधि में वो सारे मंत्र, वो सारे वचन, वो सारे शब्दों को हटा दिया जिनसे स्त्रियों को बंधन पड़ते थे। उन्होंने समानता के अधिकार, अगर आपको बाहर जाकर पढ़ने और काम करने का अधिकार है तो स्त्रियों को भी उतना ही अधिकार है। इस तरह समानता के अधिकार को जो है उन मंत्रों और वचनों में विवाह की नई नीति में वो लेकर आए। 1888 में jyotiba phule ने महात्मा की उपाधि को लेने से यह कहकर इनकार कर दिया कि इससे मेरे संघर्ष का कार्य बाधित होता है। वह एक साधारण व्यक्ति के समान ही कार्य करना चाहते थे। वह कथनी और करनी में विश्वास करते थे। स्त्रियों को शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए, इसके लिए सबसे पहले अपनी पत्नी सावित्रीबाई को शिक्षित किया। सावित्रीबाई को बचपन से ही शिक्षा में रुचि थी, लेकिन उनके पिता ने उन्हें नहीं पढ़ाया। उनके अनुसार स्त्रियां पढ़ने से बिगड़ जाती हैं। तो अब क्या हुआ, 1888 में jyotiba phule को महात्मा जी की उपाधि दी जा रही थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि हमें महात्मा की उपाधि नहीं चाहिए। कारण क्या था भाई, जब आपको एक उपाधि मिल जाती है तो आप उसके क्राइटेरिया में बंधकर काम करने लगते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो मैं कार्य कर रहा हूं, ये महात्मा की उपाधि मेरे उन कार्यों में कहीं ना कहीं बाधा उत्पन्न करेगी, इसलिए मुझे ये नहीं चाहिए। तो अब उन्होंने जो है साधारण, मतलब एक साधारण व्यक्ति की तरह वो काम करना चाहते। अब वो स्त्री शिक्षा पे बल दे रहे थे, तो उन्होंने ये काम खुद अपने घर से ही शुरू किया। उनकी अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले को उन्होंने सबसे पहले पढ़ाना शुरू किया, उनको शिक्षित किया। सावित्रीबाई को बचपन से ही बहुत ही पढ़ने का शौक था, लेकिन उनके पिता ने उन्हें कभी नहीं पढ़ने दिया, क्योंकि उनका मानना था कि जो स्त्रियां पढ़ती हैं वो बिगड़ जाती हैं, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी को नहीं पढ़ाया। लेकिन ज्योतिबा ने अपनी पत्नी को पढ़ाया, क्योंकि सबसे पहले अपने घर से ही उन्होंने ये कार्य शुरू किया। 14 जनवरी 1848 को पुणे में भारत की सबसे पहली कन्या पाठशाला खुली। इसके बाद उन्होंने पिछड़े वर्गों और लड़कियों के लिए पाठशाला खोलनी आरंभ कर दी। इस काम में प्रतिष्ठित समाज ने दोनों का कड़ा विरोध किया, उन्हें ब्राह्मण समाज से बाहर निकाल दिया गया। अब क्या हुआ, स्त्री शिक्षा पे बल दिया। अब स्त्री शिक्षा करने के लिए कोई विद्यालय ही तैयार नहीं था। अब ये भी सब समझे भाई, अब लोगों को वो तो तैयार कर लेते कि अपनी लड़की को पढ़ाइए, लेकिन अब वो लड़कियां पढ़े कहाँ जाके, क्योंकि ऐसे कोई विद्यालय ही नहीं है जहां लड़कियों को पढ़ने की परमिशन मिले। तो इस कंडीशन को फेस करते हुए उन्होंने सबसे पहले 14 जनवरी उन्नीस अठारह सौ अड़तालीस को पुणे में पुणे में भारत की सबसे पहली कन्या यानी कि सिर्फ गर्ल्स कॉलेज खोल दिया, गर्ल्स स्कूल खोल दिया। इसके बाद उन्होंने पिछड़े वर्गों और पिछड़ी जो लड़कियां होती उनके लिए, क्योंकि भाई पहले जाति का बहुत था, उच्च वर्ग की लड़कियां निम्न जाति के लोगों के साथ ना बैठ सकती, ना उठ सकती, ना खा सकती, कुछ नहीं, तो उनके लिए भी एक अलग से विद्यालय उन्होंने खोल दिया। अब जब ये सारे काम हो रहे थे तो समाज में इनका इस चीज़ के लिए बड़ा कड़ा विरोध हो रहा था, क्योंकि लड़कियों को पढ़ाना, वो भी सभी वर्गों की लड़कियों को पढ़ाना, तो इस बात का विरोध। और इसका विरोध जब ब्राह्मण ब्राह्मण जो समाज था उसने सबसे पहले किया, क्योंकि उनकी सत्ता कहीं ना कहीं खतरे में आ रही थी। तो उन्होंने क्या किया, देखिए अपने ही समाज से jyotiba phule को बाहर कर दिया, क्योंकि ज्योतिबा फुले खुद एक ब्राह्मण समाज से ताल्लुक रखते थे। तो उन्होंने ज्योतिबा jyotiba phule और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले को समाज से बाहर कर दिया कि अब समाज का कोई भी तबका इनकी, मतलब कोई भी व्यक्ति इनकी मदद नहीं करेगा। ज्योतिबा के पिता ने भी उन, उसे पुरोहित और रिश्तेदारों से डटकर डर कर अपने घर से निकाल दिया। तो पिता ने भी घर से उनको निकाल दिया था। सावित्री को तरह तरह से अपमानित किया जाता था, पर उन्होंने 1840 से 1890 तक 50 वर्षों तक एक प्रण होकर अपना मिशन पूरा किया। उन्होंने मिशनरी महिलाओं की तरह किसानों और अछूतों की झुग्गी झोपड़ियों में जाकर काम किया। jyotiba phule ने अपने घर की पानी की टंकी सभी जातियों के लिए खोल दी। तो अब क्या होता था, ये सब काम के लिए जहां समाज ने उनको निकाल दिया, पिता ने घर से निकाल दिया, जहां वो रहते वहां भाई स्त्री होने के नाते सावित्रीबाई को बहुत तरह तरह से अपमानित किया जाता, बहुत परेशानी आ रही थी, लेकिन उन्होंने जो उनका कार्य था उससे कभी पीछे नहीं हुए। तो 1840 से लेकर 1890 तक उन्होंने तरह तरह के इन समाज सुधारकों में काम किया। छोटी छोटी झुग्गी झोपड़ियों में वो लोग जाते थे, कार्य करते थे, जैसे मिशनरी लोग जाते थे उसी तरीके से वो काम करते थे। अब उनके घर के जो खुद की पानी की टंकी थी वो उन्होंने सभी जातियों के लिए खोल दी कि सभी, क्योंकि एक पहले क्या होता था, एक कुएं से सभी जाति के लोग पानी नहीं, ब्राह्मण उच्च जाति के लोगों के कुएं अलग होते थे, निम्न जाति लोगों के कुएं अलग होते थे। तो क्या हुआ, अब इन्होंने बोला कि भाई हम तो ब्राह्मण हैं तो सबसे पहले अपने उससे करें। तो उनके घर की जो पानी की टंकी थी जहां से वो लोग खुद पानी पीते थे, वो उन्होंने सभी जातियों के लिए परमिशन दे दी कि यहाँ से सभी जाति के लोग पानी ले जाकर पी सकते हैं। तो भाई सबसे पहले उदाहरण अपनी तरफ से शुरू करते हैं, तो ऐसा ही उन्होंने किया। jyotiba phule और सावित्री देवी ने सभी काम डंके की चोट पर किए, मतलब किसी से डरते नहीं थे, भाई करना है तो करना है, छुप के नहीं, खुलेआम करेंगे हम। पिछड़े वर्गों और स्त्रियों को पारंपरिक रूढ़ियों से बाहर निकाला। तो क्या किया, पिछड़े वर्ग थे और स्त्रियां थी, बहुत बंधन में, बहुत ही ज्यादा। अब बंधन मतलब लिटरली थोड़ी ना आपको जंजीरों से और रस्सियों से बांध के रखा, मतलब उनके ऊपर इतनी तरह तरह की परंपरा और ये हमारी इज्जत और ये ऐसे ऐसे करके जो सब बंधन लगा रखे थे, उन सभी बंधनों को तोड़कर स्त्रियों और पिछड़े समाज को बाहर लेकर आए और उनकी प्रगति और सम्मान के लिए कार्य किया।
आज के आधुनिक समाज में पढ़े लिखे प्रतिष्ठित लोग कई साल तक साथ रहकर अलग हो जाते हैं। ज्योतिबा और सावित्री देवी एक दूसरे के प्रति समर्पित जीवन भाव की भावना अन्य दंपतियों के लिए एक आदर्श है। आज के समय में आप देखेंगे कि बहुत से ऐसे परिवार हैं जहां पर शादी होती है और कुछ वैचारिक मतभेद या कुछ परेशानी के कारण लोग डिवोर्स ले लेते हैं, अलग हो जाते हैं। लेकिन ज्योतिबाई, jyotiba phule और सावित्रीबाई फुले के अगर हम उदाहरण देखें तो उन लोगों के लिए ये एक उदाहरण है कि उन लोगों ने अपने जीवन में इतने कष्ट सहे, सब कुछ कहा किया, लेकिन कभी अलग होने जैसे कृत्य को नहीं किया। भाई आप आर्थिक रूप से ले लीजिए, शारीरिक रूप से लीजिए, वैचारिक रूप से लीजिए, सामाजिक तौर पे लीजिए, हर तरीके से उन्हें प्रताड़ना प्राप्त हुई, हर तरीके से उनके ऊपर प्रेशर पड़ा, लेकिन कभी भी उन दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। तो ये आज के आधुनिक दंपतियों के लिए उदाहरण प्रस्तुत किया है jyotiba phule और सावित्रीबाई फुले ने। तो यहाँ पर हमने ये पाठ आपको बताया कि jyotiba phule की क्या-क्या उपलब्धियां रही, कैसे-कैसे उन्होंने परेशानियां झेली। अब इसी पाठ से रिलेटेड कुछ प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, jyotiba phule और सावित्रीबाई के जीवन से प्रेरित होकर आप समाज में क्या परिवर्तन करना चाहोगे? अब हमने देखा उन्होंने बहुत समाज सुधार के कार्य किए। अब अगर आप उनसे प्रेरित होते हो तो आज के समाज में आप क्या सुधार करना चाहेंगे? अब देखिए यहाँ पर आप सभी के विचार अलग-अलग हो सकते हैं, कोई कुछ भी सुधार करना चाहेगा, कोई कुछ सुधार करना चाहेगा, कुछ करना चाहेगा, तो सभी अपने विचार लिखने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन आप इसे लिखेंगे किस तरीके से, तो तरीका हम बता देते हैं और आप उनमें अपने विचार डालकर लिख सकते हैं। तो क्या दिया है, jyotiba phule सावित्रीबाई के जीवन से प्रेरित होकर मैं समाज में स्त्रियों की दशा को सुधारने के लिए काम करना चाहूंगी। अब भी भारत में ऐसे इलाके हैं जहां स्त्रियों की दशा शोचनीय है, उन्हें अब भी शिक्षा का अधिकार प्राप्त नहीं है, अतः वहां पर जाकर उन्हें शिक्षा दिलवाना चाहूंगी। इस तरह समाज में स्त्रियों की शिक्षा का प्रतिशत बढ़ाऊंगी और उनके जीवन को बेहतर बनाना चाहूंगी। तो अब यहाँ पे हमने स्त्री शिक्षा को लेके रखा। आप समाज में किसी और व्यवस्था चीज को या कोई और कुरीति या कुछ भी चीज है जिसको लेकर आप सुधार करना चाहते हैं तो उसमें भी ये चीज लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या दो है, समाज में फुले दंपति द्वारा किए गए सुधार कार्यों का किस तरह विरोध हुआ? जाहिर सी बात है समाज में सुधार हो रहा था, उसमें उनका बहुत विरोध किया गया, तो किस किस तरीके से हुआ आपको वो लिखना है। क्या दिया है, समाज में फुले दंपति द्वारा किए गए सुधारकों को निम्नलिखित तरीके से विरोध हुआ। पहला, उनके परिवार तथा समाज ने उनका बहिष्कार कर दिया, उन्हें समाज ब्राह्मण समाज से बाहर कर दिया गया, खुद पिता ने घर से निकाल दिया, तो दोनों ने ही उनका बहिष्कार किया। फिर दूसरा, उनके बाहर निकलने पर लोगों द्वारा उनको गाली दी, दी जाती, उन पर थूका जाता तथा उन पर गोबर फेंका जाता। तो इस तरीके के भी कृत्य किए जाते जो लोग उनको पसंद नहीं करते थे। तो ये दो तरीके से उनका विरोध हो रहा था। और भी जो आपने पाठ में पढ़ा हो आप उन्हें यहाँ पर लिख सकते हैं।
प्रश्न संख्या तीन है, उनका दाम्पत्य जीवन जिस प्रकार आधुनिक दंपतियों को प्रेरणा प्रदान करता है। तो जो आप, उनका जो दाम्पत्य जीवन रहा, हमने देखा कि किस तरीके से उन्होंने परेशानियां इतनी सारी झेली, सब कुछ किया, लेकिन कभी भी अलग नहीं हुए। जबकि आधुनिक समाज में आज जरा सी विपत्ति पड़ती है, पति पत्नी अलग हो जाते हैं, एक दूसरे को छोड़ देते हैं, एक दूसरे के प्रति सम्मान कम हो जाता है। तो कैसे आप प्रेरणा ले सकते हैं? तो यहाँ पर क्या है, आज के समय में दाम्पत्य जीवन में छोटी छोटी बातों पर झगड़े और क्लेश हो जाते हैं। साथ मिलकर चलना तो कठिन हो जा हो जाता है। अहंकार की भावना रिश्तों के मध्य दीवार बन जाती है। लेकिन जब हम jyotiba phule और सावित्रीबाई को देखते हैं तो उनसे प्रेरणा मिलती है। हमें अपने जीवन साथी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना चाहिए। एक दूसरे के सपनों को अपना बना लेना चाहिए। जीवन की डगर में आने वाली कठिनाइयों को एक होकर झेलना चाहिए। एक दूसरे पर अटूट विश्वास करना चाहिए। एक दूसरे की कमी को बताने के स्थान पर उसे हटाने का प्रयास करना चाहिए। तो बहुत सारे सुझाव दिए गए हैं कि हमें क्या-क्या चीजें करनी चाहिए। विश्वास करिए, का जब मुश्किल समय है तो एक दूसरे का सपोर्ट कीजिए, ना कि एक दूसरे को अहंकारी दृष्टि से देखिए। ये बहुत ही अहम चीज होती है किसी भी रिश्ते को सही तरीके से सामने रखने के लिए। प्रश्न संख्या चार है, jyotiba phule ने किस प्रकार की मानसिकता पर प्रहार किया और क्यों? समाज में उस समय कैसी मानसिकता थी? बहुत ही रूढ़िवादी मानसिकता थी। हमने देखा निच, निचले तबके को गलत तरीके से देना, स्त्रियों को बांध के बंधन में रखना, रूढ़ियों में, परंपराओं में जकड़ कर रखना, तो वो जो मानसिकता थी उस पर उन्होंने कड़ा प्रहार किया था। jyotiba phule ने हमारे ब्राह्मण समाज में व्याप्त रूढ़िवादी सोच तथा स्वयं को श्रेष्ठ जाति घोषित करने की मानसिकता पर प्रहार किया था। ब्राह्मण समाज सबसे उच्च समाज माना जाता था, तो उसकी मानसिकता, उसकी रूढ़ियों पर जो उन्होंने तरह तरह की जो नीतियां बना रखी थी, परंपराएं बनाए रखी थी, उन सभी पर खुलकर प्रहार किया था। वे जानते थे ब्राह्मण समाज ने जानबूझकर इस प्रकार की सोच विकसित कर रखी है। इस प्रकार वे समाज में शूद्रों और महिलाओं के अधिकारों का शरण कर उन्हें गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। jyotiba phule ने यह स्वीकार नहीं किया, अतः उन्होंने इसका जमकर विरोध किया। तो ब्राह्मण समाज ने स्त्रियों को, शूद्रों को जिस तरीके से रूढ़ियों और परंपराओं के अंतर्गत दबा कर रखा था, उन सभी को इन्होंने गलत साबित किया और ब्राह्मण समाज का विरोध करते हुए इन सभी को उन रूढ़ियों से बाहर निकालकर लाने का बेहद प्रयास किया। तो यहाँ पर ये पार्ट हमने खत्म किया। ये पूरा चैप्टर हमने आपको फटाफट समझाया ताकि जो मेन मेन चीज थी वो हमने यहाँ पर आपके लिए कवर अप कर दी। इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन एनसीईआरटी सॉल्यूशन पहले करा रखे हैं, उन्हें आप जरूर देखिएगा।
ये One Shot Revision जो आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं, ये सिर्फ आपके लिए हिंदी में ही नहीं, आपके सभी सब्जेक्ट्स में अवेलेबल है। तो ये आपको मिलेंगे कहाँ? इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ देखेंगे कि One Shot Revision दिया हुआ है, आपको इसे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें One Shot Revision अवेलेबल है। तो आप ही class 11th में यहाँ पे वॉच now click करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने class 11th की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी, वो सभी सब्जेक्ट्स आ जाएंगे जिनमें आपका full chapter one shot revision available है। तो जो भी सब्जेक्ट के आपके एग्जाम या टेस्ट होने वाले हैं आप उसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने उस सब्जेक्ट में जितने भी चैप्टर हैं वो सभी आपके सामने होंगे। बस आपको वो, वो चैप्टर क्लिक करने हैं जो आपके एग्जाम या टेस्ट में आ रहे हैं। क्लिक करते जाइए, वीडियो देखते जाइए और फटाफट चैप्टर्स को रिवाइज करते जाइए ताकि आपके एग्जाम्स बहुत ही अच्छे जाएं। लेकिन जो ये ध्यान रखिए, जैसे इस तरीके से दे रहे हैं, हमको ये पूरा ध्यान रखना है कि इसी तरीके से हम पढ़ेंगे। और वीडियो देखते जाइए, सभी रिवीजन करिए, लेकिन हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.